Hello friends, my Pacific wall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जहां पर भी हम करवा चौथ की कहानी सुनेंगे पहले उस जगह को अच्छे से साफ कर लेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएंगे और फिर हम लोग कहानी सुनेंगे। देखिए, आप अगर जहाँ पर आप करवा चौथ माता का कैलेंडर लगाते हैं और चौकी लगाते हैं, वहां पर अगर आप कहानी सुनना चाहते हैं तो आप वहां पर भी कहानी सुन सकते हैं। और अगर आप आस पड़ोस की सभी महिलाएं इकट्ठी होकर कहानी सुनती हैं तो किसी भी एक के घर कहानी सुन ली जाती है आंगन में बैठकर, और कहानी सुनने के बाद अपने घर जाकर चौकी लगाकर फिर हम पूजा करते हैं। तो हमारे यहाँ पर सारी देवरानी जेठानी एक साथ कहानी सुनती हैं, इसलिए हम लोग घर के आंगन में ही कहानी सुन लेते हैं। और अगर आप घर के आंगन में कहानी सुन रहे हैं या तो आप मंदिर में भी ये कहानी सुन सकते हैं पंडित जी से, वहां पर भी बहुत सारी औरतें इकट्ठी हो जाती हैं और कहानी सुनती हैं। किसी किसी के यहाँ पर पार्क में भी महिलाएं इकट्ठी होकर कहानी सुनती हैं। सब लोग इकट्ठे ही कहानी सुन लेते हैं और फिर उसके बाद अपने अपने घर आकर करवा चौथ माता का कैलेंडर लगाकर पूजा करते हैं। तो देखिए, हम लोग स्वास्तिक का चिन्ह बना लेंगे। आप थाली में भी बना सकते हैं या फर्श पर भी इस तरह से साफ करके बना सकते हैं। इसके बाद स्वास्तिक का जो हमने चिन्ह बनाया है इस पर थोड़े से अनाज के दाने रखेंगे, जो भी अनाज आपने लिया है, और उसके ऊपर हम लोग सुपारी से बने हुए गणेश जी को विराजमान करेंगे। इसके बाद हम लोग कहानी शुरू करेंगे। देखिए, कहानी सुनने के लिए हम ये बाजरे के दाने हाथ में लेंगे। बाजरा ना हो तो आप गेहूं या चावल भी ले सकते हैं, लेकिन खाली हाथ हमें कहानी नहीं सुननी है। इस तरह से बाजरे के दाने हाथ में लेके मैं कहानी सुनूंगी। तो चलिए करवा चौथ की कहानी शुरू करते हैं। एक बार एक साहूकार था। साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। सात भाइयों की वो बहुत लाडली बहन थी। भाई तभी खाना खाते थे जब बहन खाना खा लेती थी। आया करवा चौथ का व्रत। अब बहन ने करवा चौथ का व्रत कर लिया। भाई घर पे आए, आजा बहन खाना खा लें। उनकी माँ बोली कि नहीं, आज ये खाना नहीं खाएगी, आज इसका करवा चौथ का व्रत है, जब चांद निकलेगा तब ये खाना खाएगी। भाई बोले कि माँ, अगर चांद निकल जाएगा तो ये खाना खा लेगी। उसकी माँ बोली हाँ, अगर चांद निकल जाएगा तो चांद को अर्घ दे के ये खाना खा लेगी। अब सारे भाई चले गए। कोई भाई फूस लेके आया, कोई छलनी लेके आया, कोई माचिस लेके आया। नहर पे जाके और ऊंचे से पेड़ के ऊपर आग जला दी। आग जला के उसके आगे छलनी रख दी। अब वो देखने में ऐसे लगे जैसे चांद निकल गया। एक भाई भागा भागा घर आया, बहन बहन चांद निकल गया। अब वो देखने गई ऊपर, देखा तो हाँ चांद तो निकल गया। वो अपनी भाभियों को बोली, चलो भाभी अर्घ दे ले, चांद निकल गया। भाभी बोली, ननद जी ये चांद तो तुम्हारे लिए निकला है, हमारे लिए नहीं निकला, हम तो अभी अर्घ नहीं देंगे। वो छत पे गई, चांद को अर्घ दे दिया, आके खाना खाने बैठ गई। पहला टुकड़ा तोड़ा तो उसमें बाल आ गए, दूसरा टुकड़ा तोड़ा तो उसमें छींक आ गई, तीसरा टुकड़ा तोड़ा तो राजा के घर से बुलावा आ गया कि राजा का लड़का बहुत बीमार है, अभी भेज दो।
अब उसकी माँ ने बेटी को ससुराल भेजने के लिए संदूक खोली, तीन संदूक खोली, तीनों में सफेद साड़ी निकली। सफेद साड़ी पहना दी और जाते समय अपनी बेटी को एक सोने का टका दे दिया। बेटी, रास्ते में जो भी मिले सबके पैर छूना और जो भी तुझे सदा सुहागन रहने का आशीर्वाद दे दे उसी के पैर पकड़ लेना और उसी को ये सोने का सिक्का दे देना, वही तेरा सुहाग दे बचाएगा। अब वो चल दी। रास्ते में जो भी मिले सबके पैर छूती चली गई, किसी ने भी सदा सुहागन का आशीर्वाद नहीं दिया। घर के पास सी पहुंची, उसके पति की मृत्यु हो गई। अब घर के दरवाजे के पास एक छोटी सी लड़की मिली, वो दरवाजे पे खड़ी थी। जैसे ही छोटी सी लड़की के पैर छुए उसने कहा सदा सुहागन रहो। सुहागन का आशीर्वाद देते ही उसको सोने का टका दे दिया और उसके पैर पकड़ लिए। अब वो छोटी सी लड़की बोली मेरे पैर छोड़ो। सात भाइयों की जो बहन थी उसने पैर नहीं छोड़े। छोटी सी लड़की बोली दिन में चांद उगावनी पैर छोड़, भूखी मरनी पैर छोड़, भाइयों की लाडली पैर छोड़। वो बोली नहीं, पैर तो मैं नहीं छोड़ूंगी, अनजाने में मेरे से गलती हुई है जिसकी वजह से आपने मेरा सुहाग ले लिया, आगे से ये गलती नहीं होगी, मैं विधि पूर्वक करवा चौथ के व्रत करूंगी, आप मेरा सुहाग वापस कर दो। करवा चौथ माता को उस पर दया आ गई। करवा चौथ माता ने उसको माफ कर दिया। हाथों के नाखूनों से निकाल के मेहंदी दे दी, मांग से निकाल के सिंदूर दे दिया, चिटली उंगली से छींटे लगा दिए। उसका पति हर हर करके उठ गया। घर के अंदर गई, सास बोली बहू क्या किया जो मेरा बेटा जिंदा हो गया। बोली माँ जी मैंने तो कुछ नहीं किया, करवा चौथ माता ने सुहाग लिया था, करवा चौथ माता ने वापिस कर दिया। उसकी सास ने सारी नगरी में ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी महिलाएं करवा चौथ का व्रत जरूर करें। हे करवा चौथ माता, जैसे सात भाइयों की बहन के साथ पहले हुई वैसी किसी के साथ मत हुई हो, जैसी बाद में हुई वैसी सबके साथ हुई हो। इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखियो। ये थी करवा चौथ की कहानी। इसके बाद हमें गणेश जी की कहानी कहेंगे। एक गांव में दो माँ बेटी थी। बेटी अपनी माँ से बोली, माँ गांव में सब लोग गणेश जी का मेला देखने जा रहे हैं, मैं भी चली जाऊं? माँ बोली, बेटा वहां बहुत भीड़ होगी, कहीं गिर पड़ गई तो चोट लग जाएगी। बेटी ने नहीं मानी। बेटी बोली, ना माँ मैं तो जाऊंगी। तो माँ बोली कि ठीक है, तो ये दो लड्डू ले जा और एक घंटी में पानी ले जा। एक लड्डू और पानी गणेश जी को खिला देना, दूसरा लड्डू तुम खा लेना और बचा हुआ पानी पी लेना। बेटी मेले में चली गई। मेला समाप्त होने लगा तो सारे गांव वाले वापिस आ गए, परंतु बेटी वापिस नहीं आई। वह गणेश जी के पास बैठी रही। एक लड्डू पानी गणेश जी तुम्हें और एक लड्डू पानी मुझे, इस तरह कहते हुए पूरी रात बीत गई। गणेश जी ने सोचा कि यदि आज मैंने लड्डू नहीं खाया और पानी नहीं पिया तो ये घर नहीं जाएगी। इसलिए गणेश जी एक छोटे से बच्चे का रूप बनाकर आए। बुढ़िया की बेटी से लड्डू लेकर खाया और पानी पिया और बोले कि कुछ मांगो। बेटी मन में बोली कि क्या मांगू, अन्न मांगू, धन मांगू, महल मांगू, सुहाग मांगू, खेत मांगू, बैल मांगू, इतना सब कैसे मांग लूं।
गणेश जी बोले कि जो तुमने सोचा है वो सब तुम्हें मिल जाएगा, अब तुम घर चली जाओ। बेटी घर पहुंची तो माँ ने पूछा कि इतनी देर कहाँ हो गई। बेटी ने कहा कि आपने ही कहा था कि गणेश जी को एक लड्डू खिलाना और पानी पिलाना, मैं तो गणेश जी को लड्डू खिलाकर पानी पिलाकर आई हूँ। और देखते ही देखते जो भी लड़की ने मन में सोचा था सारी चीजों से घर भर गया। हे गणेश जी महाराज, जैसे उन माँ बेटी पर आप बरसे वैसे ही इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर बरसना और सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना। इस तरह से हमारी करवा चौथ व्रत की कथा पूर्ण हो जाएगी फ्रेंड। के बाद जो आपने बाजरे के दाने लिए हैं तो ये हम गणेश जी को चढ़ाएंगे। थोड़े से जो लोटा हमने जल का लिया है उसमें डाल देंगे। उसके बाद जो हमारे हाथ में दाने बच जाते हैं इसमें से आधे दाने तो हम अभी अर्घ दे देंगे, क्योंकि मैं ये कहानी दिन में सुनती हूँ। हमारे यहाँ पर दिन में कहानी सुनी जाती है, रात में चंद्रमा की पूजा अलग से की जाती है। और कुछ दाने हम अपने पल्लू में बांध लेंगे और रात को जब चंद्रमा को अर्घ देंगे तब हम वो दाने अर्घ के साथ ही चंद्रमा को समर्पित कर देंगे। तो देखिए इस तरह से कुछ दाने मैंने पल्लू में ले लिए हैं, ये मैं बांध लूंगी और बाकी दाने मैंने हाथ में लिए हैं जो मैं अभी सूर्य देवता को अर्घ देते समय सूर्य देवता को समर्पित कर दूंगी। फ्रेंड्स, अगर आपके यहाँ पर रात को ये कहानी सुनी जाती है, यानी शाम के समय कहानी सुनी जाती है, तो फिर आप ये सारे जो भी दाने हैं वो चंद्रमा को अर्घ दे सकते हैं। किसी किसी के यहाँ पर ये कहानी दिन में सुनी जाती है और किसी किसी के यहाँ पर रात के समय सुनी जाती है। कहानी यही होती है, बस सुनने का टाइम अलग होता है। तो हम लोग ये सूर्यदेव को अर्घ देने के लिए इसके बाद उठ के चले जाएंगे। इस तरह से हमारी कहानी पूर्ण हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये करवा चौथ की कहानी पसंद आई हो और अगर ये आपके लिए यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल mypacificwall को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।